आप लोग आज आप लोग के लिए नए वीडियो लेकर आए है इस वीडियो में हम बात करेंगे दिखिए हमारे पास यहां काफी सारे कंपेनी के कोल्डिंग्स के आइटेम है दिखिए चोटा बड़ा सब साइस का है अलग-अलग कंपेनी के अलग-अलग प्रोडक्त है तो कि आज की इस वीडियो में हम इन सवी के विए को मदरें में बात करेंगे किन crushing ऐस अब इंडुर देंगा और चैनल को सबस्क्राइब कि निचे यह सब्सक्राइब करके कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए क्योंकि हम ऐसे नए नए वीडियो आप लोग के लिए हमेशार लेकर आते हैं अच्छलिए दोस्तों बिना डिरी के वीडियो को हम शुर करते हैं तो सबसे पहले दिखिए हमारे पास है यहां 20 रुपय वाला जो स्प्राइट कोल्टिंग्स तो दिखिए यह एक बांडिल में 28 पीस आता है मतलब 560 रुपया इसका रिटेल बिक्रियो और इसका होलसल प्राइस स्रिफ 500 रुपया कीना पड़ता है वीडियो के बीच में एक देना चाहता हूँ जो में इस वीडियो में रेट बताओंगा वह आपके यहां का रेट से सेंभी हो सकता है मुंक्छ थोड़ा कम वह सकता है नहीं तो इसको ज्यादाग हो सकते हो क्योंकि यह अलग-अलग जगा में है के इने चार्ट के उपर 10 रुपया स्प्राइट 28 पी आता है और इसका अभी का होलसल प्राइस है 880 रुपिया और इसका रिटेल बिक्री है कुछ-कुछ जगा में यह 40 रुपिया मार्पी हिसाब से 40 रुपिया बिक्ता है और कुछ-कुछ जगा में यह ठंडे करके 45 रुपिस में बिक्ता है क्योंकि इसमें प्रोफिट का मात्र दुकान से खरीते हैं तो भी आपको एक बंडिल 740 रुपय कीना पड़ता है फिर आता है जो 2.25 ml का जो स्प्राइट है वो एक बंडिल में 9 पीस का एक बंडिल आता है और इसका MRP है 99 रुपीस और यह अगर आप किसी भी होलसेलर दुकान से खरीते हैं तो भी आपको 810 रु आमेल का माज़ा यह ऑक बंडिल में 12 बोतल का एक बंडिल आता है और इसका हॉलसेल प्राइस है अभी 800व इसको तरीस रुपया और जो 600 अमल्स का जो होता है माज़ा यह इस हुआ फेक मंठ जोगीस बोप्राइस हो कर तो 42 रुपिस इसका MRP है और इसक Åν 002 रुपया और जो दोस रुपिया माजा होता है यह एक बांडिल में 4पीस आता है और इसका होलसल प्राइस है तीन सो पचास रुपिया मतब एक बांडिल आपको बैचने पर रिठेल बैचने पर पछास रुपिया मुणाफा होता है फिर दिखिए इस्टिंग एनर्जी ट्रिंग ये 20 MRP का है और एक बांडिल में 30 पीस होता है और इसका होलसल प्राइस है अभी का रेट 550 रुपया मतलब एक बांडिल बैशने पर आपको 50 रुपया मुनाफ़ा होता है रिठेल बैशने पर और कुछ-कुछ दुकांदार इसक लिए फिर देखिए ये पेपसी कॉंपिनी का सेवेन नाप मिरिंडा अब डियू पेपसी ये चारों 20 MRP का है और एक बांडिल में 30 पीस आता है और इसका होलसल प्राइस है 540 रुपया मतलब 18 करके कीना पड़ता है और 20 रुपया बिक्री करना पड़ता है फिर दिखिए 10 से MRP का है स्लाइस ये एक बांडिल में 40 पीस आता है और इसका आपसी प्राइस है 350 रुपया मतलब एक बांडिल बेषने पर अपको डिटेल में 50 रुपया मुनाफ़ा होता है और जो 12 एमेल का स्लाइस होता है ये अभी का रेट है 850 रुपया शोरी 840 रुप्या एक देखे यहां है 200 ml का जो प्राइन कोंपपणी के बंगलादिश प्राइन कोंपणी के फ्रूटों यह 200 ml का है यह एक बंडिल में 24 बोतल का यह 24 बोतल का दो बंडिल का है काटन है तो 24 बोतल का जो एक बंडिल आता है इसका MRP है अभी 20 रुपया MRP और यह होलसल में आपको 380 किना पड़ता है रिठेल पर बेशने पर आपको 20 रुपया करके 24 बेशने पर 480 रुपया भिक्री हो रहा है फिर देखे यहां है प्रान का मेंगो फ्रूटों मेंगो भी है फ्रूटों है इन दोनों में 40 MRP का है और 500 ml का यह 24 बोतल का एक काटन आता है और इसका होलसल प्र बंडिल सेम ही है एक बंडिल में 12 पिस देखे एक लिटर 2.10 बोतल का ईक एक काटन आता है इसका होलसल प्राइस अभीका रेट 704 रुपया फिर देखे यह तोटी सिक्स बिसका प्रान का लिची यह है नांग्ध काको सिक्स अपिस आता है और इसका होलसे प्राइस है अभीका रेट 780 रूपिया जो 10 रूपिया वाला लिची बोतल ये 96 पिस का और 780 रूपिया इसका होलसल प्राइसे फिर दिखिए यहломडिल में यह 40 एमर्पी का है एक बांडिल में 24 पिसका आता है और इसका होलसल प्राइस है पांसो पचास रुपिया इसमें प्रोफिट ही प्रोफिट 40 रुपिया करके 24 पीज बेचेंगे तो आपको 960 रुपिया बिक्री हो रहा है रिठेल में और इसका होलसल प्राइस है पांसो पचास बहुत ही ज्यादा प्रोफिट होता है फिर देखें यहां है यहां है फीज 10 रुपिया फीज यह एक बांडिल में 50 बोटोल होता है यहां का 10 रुपिया मेंगो यह एक बांडिल में 24 पीज आता है और इसका होलसल प्राइस है 160 रूपिया 24 पीस आता है 240 रूपिया आपको विक्री होता है रीटेल और 160 रूपिया आपको होलसल में किना पड़ता है 30 रूपिया एक बांडिल में मुनाफ़ा होता है फिर देखिए यह 20 रूपिया और निमभू पारी सेम ही है मेंगो के टाइप एक बांडिल में 24 पीस इसका होलसल प्राइस है 160 रुपिया फिर देखिए यहां है रेड़ बुल यह एक बांडिल में 24 पीस आता है इसका MRP है 125 रुपिया और 24 बोतल का एक केस आपको 2350 रुपिया होलसल में कीना पड़ता है तो यही जानकारी देना था आज की इस वीडियो में इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी मदद वा तो प्लीज वीडियो का एक लाइक किजिए और कमेंड में बताइए आपको यहां कौन साथ चीज किस रेट में बिकरा है और करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए क्योंकि हम ऐसे ही नए नए वीडियो अपलोग लिए में शाल लेकर आते हैं तो चलिए एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं